अगर आपके साथ कभी भी ऐसा हुआ है कि काम को करने से पहले आपको anxiety महसूस होती है और आप उसे नहीं करना चाहते या आप उसे डिले करते रहते हैं क्योंकि आपको boredom महसूस होती है, तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि किस तरीके से आप इस anxiety और boredom से बाहर आ सके और flow state में जा सके। अब ये flow state क्या है, इसके लिए भी आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। मेरा नाम है pratishtha bhalla, मैं हूं आपकी माइंड एंड मेमोरी कोच। इस चैनल पर मैं लेके आती हूं आपके लिए मेडिटेशन ऑडियोज, motivational videos और किस तरीके से आप अपने माइंड और मेमोरी को इम्प्रूव कर सकते हैं वो सारे tips and techniques. So make sure आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आप मेरे कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स मिस ना करें। फ्रेंड्स, लोग अक्सर ये कंप्लेन करते हैं कि वो अपने काम को टालते रहते हैं क्योंकि उनको वो अच्छा नहीं लगता, बोरिंग लगता है, या फिर उसे करने से पहले उनके माइंड में एक स्ट्रेस, एक टेंशन आ जाती है, एक anxiety उनको महसूस होती है और इसलिए वो काम करने में उनका मन नहीं लगता। अगर वो उस काम को करते भी हैं तो उसमें बहुत ज्यादा गलतियां करते हैं। फ्रेंड्स, किसी भी काम को करने के लिए आपको दो बहुत इंपॉर्टेंट चीजें चाहिए होती हैं। वो दो इंपॉर्टेंट चीजें हैं, पहला है आपके लिए स्किल, कि आप उस काम को करने के लिए सक्षम है या नहीं, आपके पास वो सारे रिसोर्सेज हैं, वो सारी नॉलेज है या नहीं कि आप उस काम को करने लग जाए। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप एक इंजीनियर हैं और आपको बोला जाए कि किसी ह्यूमन बीइंग का ऑपरेशन करना है, तो आप उसके लिए स्किल्ड ही नहीं है, तो आप उसको नहीं कर पाएंगे। सो आप उसी काम को कर सकते हैं जिस काम को करने का आपके पास नॉलेज है, आपके पास स्किल्स है और आप उस काम को करने के लिए रेडी हैं। तो फर्स्ट चीज किसी भी काम को करने के लिए चाहिए होती है वो होती है स्किल, और जो दूसरी चीज सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है वो होती है चैलेंज, यानी कि वो काम आपके लिए कितना चैलेंजिंग है, क्योंकि एज अ ह्यूमन बीइंग हमारा जो माइंड है वो हमेशा ग्रो करना चाहता है। हम कभी भी एक ही स्टैग्नेंट स्टेट में नहीं रहना पसंद करते। हमें लगता है कि अगर हम कोई काम कर रहे हैं तो उसमें हमें चैलेंज आए और जब हम उस चैलेंज को ओवरकम करें तो हमारे को एक अलग सी सेटिस्फेक्शन मिलती है। तो, तो हम सब अपने काम में कोई ना कोई नया चैलेंज ढूंढ रहे होते हैं या कोई ना कोई नया चैलेंज फेस कर रहे होते हैं, और जब हम उसे ओवरकम कर लेते हैं तो हमें एक एक्साइटमेंट रहती है कि हमने काम कर लिया। सो, ये दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होती है ये इंश्योर करने में कि आप उस टास्क को पूरा कर रहे हैं, आपका स्किल और चैलेंज। इसको हम एक चार्ट के थ्रू समझेंगे। इस चार्ट में आपके पास यहाँ पर है स्किल, यानी कि आप कितने सक्षम है उस काम को करने के लिए, और नीचे है आपका चैलेंज।
यानी कि वो काम कितना चुनौतीपूर्ण है और क्या आप उसको करने के लिए रेडी हैं। अब जब अक्सर लोग बोलते हैं कि इस काम को करने में मुझे बहुत anxiety हो रही है, मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, तो वो इस चार्ट के लोअर लेवल पे होते हैं, यानी कि वो लोग यहाँ पर होते हैं anxiety लेवल पे। इस लेवल पे उनका चैलेंज उनके स्किल से कई गुना ज्यादा बड़ा होता है। उनके पास एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है, मगर उस चैलेंज को अचीव करने का उनके पास स्किल नहीं होता। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप एक फोर्थ क्लास के बच्चे को ट्वेल्थ क्लास का एग्जाम पेपर दे दे तो क्या वो उसे कर पाएगा? और अगर उसके लिए मैंडेटरी कर दिया जाए ये काम करना, तो क्या उसके पास वो स्किल है कि वो इतने बड़े चैलेंज को ले पाए? मोस्ट ऑफ द केसेस में ऐसा नहीं हो पाएगा। ऐसे ही हमारी लाइफ में कई बार हमारे पास ऐसे ट्रबल्स आ जाते हैं, ऐसे इश्यूज आ जाते हैं, या हमारे ऑफिस में भी हमारे पास ऐसा काम आ जाता है जो बहुत ज्यादा चैलेंजिंग है, मगर अभी तक हमारे पास उसे करने के स्किल्स नहीं आए हैं। और अगर हमें वो मैंडेटरी कर दिया जाए, अगर हमें ज़रूरी हो जाए उस काम को करना, तो हम में से बहुत सारे लोग इस anxiety को अनुभव करते हैं और उन्हें लगता है मैं कहाँ फंस गया, ये काम तो मुझे करना ही नहीं है। क्या आपने कभी किसी को ऐसे बोलते हुए सुना है? अगर हाँ तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ। अब आते हैं सेकंड पार्ट पे, वो है boredom. बहुत सारे लोग अपने काम को सोचते हैं अरे इसे तो मैं दो घंटे में कर लूंगा, अभी नहीं कल करते हैं। वो हमेशा उस काम को डिले करने की कोशिश करते हैं और अगर उनसे पूछो कि आप इसे क्यों नहीं कर रहे, तो वो एक रीजन देते हैं, अरे इट्स वेरी बोरिंग वर्क, बहुत ही ज्यादा बोरिंग है, जबरदस्ती करना पड़ेगा। वो लोग होते हैं इस टॉप लेवल में, यहाँ पर जहां पर उनके जो स्किल्स हैं वो उनके चैलेंजेस से बहुत ज्यादा है, यानी कि उन लोगों का जो काम है उनको उसमें कुछ नया सीखने को नहीं मिल रहा है, कहीं ना कहीं वो उनकी कैपेबिलिटीज एबिलिटीज को चैलेंज नहीं कर रहा। वो या तो एक रूटीन वर्क में फंसे हैं या फिर वो सेम ऐसा काम कर रहे हैं, कोई ऐसा काम कर रहे हैं जो उनके स्किल से बहुत लोअर लेवल का है और इसलिए वो उस काम को करना ही नहीं चाहते, उसको टालते रहते हैं, उन्हें वो काम बोरिंग लगता है। आप इस स्पेक्ट्रम के कौन से एंड में हैं? क्या आप अपने काम के लिए बोरिंग फील कर रहे हैं या anxiety फील कर रहे हैं? क्या जो आपका काम है वो आपके स्किल से ज्यादा चैलेंजिंग है या फिर वो आपके स्किल से कम चैलेंजिंग है? मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और अब हम आते हैं आइडियल स्टेट पे। ऐसा एक स्टेट होता है, ऐसा एक जगह होती है जहां पर जो भी आप काम कर रहे हैं आप उसे बहुत ही ज्यादा दिल से करते हैं। जो काम आपको मिला है आप उसे कंप्लीट करते हैं बिना किसी procrastination के, बिना किसी anxiety के, बिना किसी इश्यूज के। और वो आइडियल स्टेट होता है यहाँ पर, और इस स्टेट को बोलते हैं flow state. Flow state यानी कि एक ऐसा जोन, एक ऐसा माइंडसेट जहां पर हमें हमारे सारे चैलेंजेस ओवरकम करने के लिए एक उत्साह रहता है, हम हैप्पी फील करते हैं, हम एक पॉजिटिव स्टेट ऑफ माइंड में होते हैं और हम पूरी पूरी कोशिश करते हैं उस काम को अचीव करने की। flow state को ऑप्टिमल स्टेट ऑफ परफॉर्मेंस भी कहा जाता है, यानी कि एक ऐसा स्टेट जहाँ पे आप अपने पूरे flow में हैं, आप उस काम को बहुत अच्छे से कर रहे हैं, आप कम से कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को अचीव कर पा रहे हैं, आप ज़्यादा प्रोडक्टिव हो पा रहे हैं। जब आप flow state में होते हैं तो कई बार आप कई हफ्तों का काम भी कुछ घंटों में कंप्लीट कर लेते हैं। क्या कभी आपके साथ ये flow state आई है जब आप उस काम में पूरी तरीके से focus थे, जब आप उस काम को कंप्लीट कर रहे थे और आपको टाइम का एहसास ही नहीं हो रहा था, आपको नहीं पता था कि टाइम तेज चल रहा है या स्लो चल रहा है, आप सिर्फ उस काम में लगे थे और जब आपका वो काम कंप्लीट हो गया तब आपको रियलाइज हुआ कि आपने अपने चैलेंजेस को भी ओवरकम कर लिया है, आप उस जगह पे पहुँच चुके हैं, आप अपने काम के, आप अपने काम को एंड कर चुके हैं। अगर हाँ तो ये भी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ, क्योंकि ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इससे आपकी अंडरस्टैंडिंग क्लियर होगी कि क्यों आप अपने काम को नहीं कर पा रहे, आपको किस एरिया में वर्क करने की ज़रूरत है ताकि आप flow state में रह पाए। फ्रेंड्स, flow state ही वो स्टेट है जहां पर एथलीट्स अपना बेस्ट गेम खेलते हैं, जहां पर बिजनेसमैन नए नए आइडियाज लेके आते हैं जो उनके लिए पहले पॉसिबल नहीं थे, जो उनको पहले नहीं आ रहे थे। ये वो जोन है जहां पर स्पेशली लोग जाते हैं, अपने आप को प्रोग्राम करते हैं उस जगह पहुंचने का, उस flow state में आने का और फिर अपने काम को करने का, और इसका एक पूरा प्रोसेस भी होता है। अगर आप flow state के बारे में और भी चीजें जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। सो फ्रेंड्स, ये था वो flow जोन जिसमें आपको होना बहुत जरूरी है अगर आप चाहते हैं कि आप पीक टाइम पे परफॉर्म कर सके, आप ज्यादा से ज्यादा चीजों को अचीव कर सके लिमिटेड अमाउंट ऑफ टाइम में। क्या आप इस flow state के बारे में पहले से भी जानते थे या आपने कभी इसको एक्सपीरियंस किया है? तो अपना वो एक्सपीरियंस कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें ताकि दूसरे जो बाकी के यहाँ पे व्यूअर्स हैं वो भी उसका बेनिफिट उठा सकें। इस वीडियो के नीचे एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपके साथ कुछ लिंक शेयर किए हैं अपने फ्री कोर्सेज के लिए। उन फ्री कोर्सेज में ज़रूर इनरोल कर लें और एक टेलीग्राम का ग्रुप भी है, अगर आप चाहते हैं आपको जो भी लेटेस्ट वीडियो आ रही है उसका अपडेट मिले तो आप उसको ज़रूर ज्वाइन कर लें। साथ में मैं अपने लेटेस्ट प्रोग्राम्स की भी डिटेल्स इस TELEGRAM GROUP पे आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी। सो, अगर आपने अभी तक वो TELEGRAM GROUP नहीं ज्वाइन किया है तो उसको ज़रूर ज्वाइन कर लें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना ना भूलें। आपके जो भी कमेंट्स हैं, जो भी आपके व्यूज़ हैं, जो भी आपके क्वेश्चंस हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, बिकॉज जो आपके क्वेश्चंस आते हैं या आपके कमेंट्स आते हैं, जो आपके अच्छे अच्छे टेस्टिमोनियल्स आते हैं, मुझे वो बहुत ज़्यादा मोटिवेट करते हैं आपके लिए नए नए टॉपिक्स पे वीडियो बनाने के लिए। मेक श्योर आप उसको ज़रूर लाइक कर लें।
और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को दबा दें ताकि यूट्यूब आपको सारे नोटिफिकेशंस देता रहे। जब तक आप उस बेल आइकन को प्रेस नहीं करेंगे आपके पास वो शायद नोटिफिकेशन ना आ पाए। सो मेक श्योर आप उस नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबा दें, क्योंकि इस चैनल पे मैं आपके लिए रेगुलरली नई नई वीडियोस लेके आती रहती हूँ। And friends, one more important thing, कुछ टाइम से मेरे पास मेरा माइक नहीं है, सो मैं आपके लिए लॉन्ग फॉर्म मेडिटेशंस अभी नहीं क्रिएट कर पाऊंगी। जैसे ही मेरा माइक मेरे पास वापस अवेलेबल हो जाएगा, मे बी उसमें कुछ टाइम लगेगा because of the current situation, but जैसे ही मेरे पास मेरा माइक अवेलेबल हो जाएगा मैं आपके लिए लॉन्ग मेडिटेशन ज़रूर बनाऊंगी। तब तक के लिए मैं आपके लिए शॉर्ट फॉर्म मेडिटेशंस के बना रही हूँ, टू मिनट्स, थ्री मिनट्स मेडिटेशंस, जो कि आपकी हेल्प कर सके किसी फॉर्म में मेडिटेट करने के लिए। वो मेडिटेशंस बहुत ही ज़्यादा सिंपल हैं, आप उसको कहीं पे भी कभी भी कर सकते हैं और वो इसी चैनल पे आपको मिल जाएंगी। आप उसको ज़रूर देखें, उसको यूज़ करें और अपना प्यार वहाँ पे भी ज़रूर दें। And I hope all of us stay strong in this pandemic. हम इस चीज़ से जल्दी से जल्दी बाहर आ पाएँ, ये मेरी प्रेयर्स हैं। मैं मिलूंगी आपसे अगली वीडियो में। Till then, stay strong, stay healthy and stay awesome and stay blessed. Thank you so much.